हे ब्रोस तो आज हम लोग बनाने वाले हैं tandoori chicken. उसके लिए लाए हैं हम लोग साढ़े सात सौ ग्राम chicken और उसको अच्छे से धो लिया है और उसमें धोने के बाद उसमें एक चम्मच नमक और डेढ़ चम्मच वाइट विनेगर डाला है दोस्तों। और उसको अच्छे से मिलाने के बाद उसमें पानी उसको टॉप तक भर दिया है। पानी chicken ऊपर दिखाई नहीं देना चाहिए दोस्तों, पूरा भरा होना चाहिए, इसलिए इसमें हम लोग पानी टॉप तक भर दिए हैं। और इसके भरने के बाद हम लोग दोस्तों इसको एक घंटे तक के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम लोग सिरके वाली प्याज बना लेंगे दोस्तों। सिरके वाली प्याज बनाने के लिए हमें प्याज चाहिए चार, नमक एक चम्मच एक चम्मच चीनी, आधा चम्मच विनेगर, सब डाल के दोस्तों उसको मिला लेना है। और मिलाने के बाद इसमें पानी भर देना है दोस्तों, ऊपर तक डब्बा पूरा फुल कर देना है। अब tandoori chicken के लिए मैरिनेशन तैयार करते हैं। उसके लिए हल्दी, धनिया, जीरा, काली मिर्च, गरम मसाला एक एक चम्मच और अजीनोमोटो ले भी सकते हैं, नहीं भी, और दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, इसको मिला लेंगे दोस्तों। और उसके बाद पच्चीस ग्राम बटर उस मिक्सिंग में को अच्छे से मिला लेंगे दोस्तों। और उसको मिलाने के बाद उसको chicken में लगा लेंगे। chicken को पहले उसको सिरके से निकालेंगे दोस्तों और उसको अच्छे से, से इसमें धोने के बाद ही इसको मैरिनेशन लगाना है। सिरके से निकाल के अच्छे से धोना, उसके बाद मैरिनेशन लगा के और उसको हम पतीले में हम बना रहे हैं वैसे तो हम पतीले में डाल के किसी बर्तन में, पोट में उसमें रख दिया और उसको आटा लगा के पैक कर दिया। और ऐसे पैक करके दोस्तों इसको 45 मिनट तक छोड़ देंगे ऐसे ही। 45 मिनट तक इसी में रहेगा और उसके बाद हम इसको खोलेंगे। तो छोड़ देते हैं दोस्तों 45 मिनट के लिए। 45 मिनट हो चुका है दोस्तों। अब देखिए chicken हमारा हो चुका है, तैयार हो चुका है दोस्तों। अब हम इसको chicken को निकाल लेंगे अलग और इसमें थोड़ा सा बटर लगा लेंगे दोस्तों। chicken निकालने के बाद बटर लगा के और इसको गैस के फ्लेम पे, इसको तेज़ फ्लेम करके इसको अच्छे तरीके से रोस्ट कर लेंगे इसको। और रोस्ट करने के बाद बस अपना chicken तैयार। बटर अच्छे से लगा लेंगे इसमें अभी भी। लीजिए chicken तैयार है। और इसके साथ जो अपना प्याज और चटनी, ओहो चटनी और प्याज भाई, अब तो chicken से ज़्यादा प्याज और चटनी खा जाएंगे। आठ प्याज लगता है अकेले खा जाएंगे एक आदमी इसमें, इतना ज़बरदस्त लगता है चटनी प्याज का टेक्सचर बहुत ज़्यादा। ठीक है दोस्तों, बाय।